भारतिय सिनेमा के कलाकारों को उनके योगदान और उनकी सिने साधना को सम्मानित करने के लिए दादा साहिब फालके पुरसकार से उन्हें नवाजा जाता है दादा साहब फालके पुरसकार भारतिय सिनेमा का सबसे बड़ा सम्मान है जिसकी शुरुआत दादा साहब फालके के जन्शताबदी वर्ष उनिसोनतर से हुई भारतिय सरकार की ओर से ये सम्मान किसी व्यक्ति विशेश को भारतिय सिनेमा में उनके आजीवन योगदान के लिए दिया जाता है देविकारानी से लेकर अमिताब बच्चन जी तक अंगिनत बार हमने गौरव गाथा का ये जिलमिलाता अफसर देखा है जब दादा साहिव फाल के पुरसकार से सितारों और कला साधकों का सम्मान हुआ और इस साल ये पुरसकार भारतिय सिनेमा के महानायक अभिने के प्रखर सूर्य अपनी प्रतिभा के जर्ये एक आम आदमी की व्यथा वेदना उसके हर्ष उसके संगर्ष को अनेक अनेक बार अपने बेजोड अभिने से उकेरने वाले दुनिया भर में भारतिय सिनेमा का चेहरा बनकर चा जाने वाले सिनेमा के महानायक श्री अमिता बच्चन जी को दिया जा रहा है अपने करियर की शुरुआत की और फिर 1970 के दशक में जन्जी दीवा और शोले जैसी फिल्मों के माध्यम से युवापीडी के गुसे को अभिव्यक्ति दी और उन्हें एंग्री यंग मैं कहा गया जो आज भी भारतिय सिनेमा में एक ताकत बने हुए है अभिने के गूसरे दौर में अपने नए निर्देशकों के साथ ब्लाइक और पा जैसी प्रयोग धर्मी फिल्मे की आपने टीवी पर भी काम्याबी का नया इतिहास रचा साल 2000 से आप गेम शो कौन बनेगा करोड़ पती को पोस्ट कर रहे हैं अभिने के साथ साथ पोलियोन मूलन और स्वच भारत मिशन जैसे सामाजिक सरोकार से जुड़े मुद्दों पर लोगों को जागरूप करने में आपका बड़ा योगदान रहा कला और सिनिमा के लिए आपका अतुलनिय योगदान विश्व सिनिमा की अनमोल धरोहर है शियमिताब बच्चिन जी ने पूरी दुनिया में न केवल अपनी प्रतिभा का लोहा मनवाया है बलकि वे भारतिय संस्कृती के दूत बनकर भी सारी दुनिया में भारत का पर्चम लहराने में कामियाब रहे है भारतिय सिनिमा को दुनिया के हर कोने तक पहुचाने में भी आपकी एहम भूमिका रही है आपने सिनिमा के सफर में आप पढ़्म सम्मान के साथ ही चार राश्ची पुरसकार, 15 फिल्म फेर पुरसकार समेत फ्रांस के सरवोच्य सम्मान से सम्मानित किये गए और करीब दोसों से भी ज्यादा हिंदी और छेत्रिय फिल्मों में न सिर्फ अभी ने किया बलकि अन्यक्षमताओं में भी योगदान किया है हमें इस बात की खुशी है कि हम सभी को इस गौरव मैपल का साक्षी होने का अफसर मिल रहा है अपार हर्श और कर्तल ध्वनी से स्वागत कीजिए श्री अमिताब बच्चन जी का श्री अमिताब बच्चन को सिनिमा में उनके उतक्रेश और अमूल्य योगदान के लिए भारत सरकार द्वारा भारतिय सिनिमा के इस सर्वोच्चे और प्रतिष्ठत पुरसकार से नवाजा जाता है अमिताब बच्चन वो प्रतिभावान अभिनेता हैं जिनके अभिने ने अनिक पीडियों के दर्शकों का मनवरंजन किया है और उनको प्रेरित भी किया है वे दशकों तक भारतीय युवाओं की भावनाओं के प्रतिबिम्ब रहे और अपनी प्रतिभा से किरदारों को सशक्त बनाया उंहोंने अपने अभिने की प्रवीनता से प्रतेक चरित्र के विभिन पहलिओं को उजागर किया जिसने दर्शकों पर समुचित प्रभाव डाला और उनके हिदे को छुआ श्री अमिताब बच्चन की बहु मुखी अभिने प्रतिभा भारतिय फिल्म जगत में निरंतर पांच दशकों से अधिक कि अभिने यात्रा जो की विभिन अविस्मर्णिये पात्रों के जरीए सदैव अमर है के लिए ये प्रशस्ति प्रदान की जाती है श्री अमिताब बच्चन झाल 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 दादा साहब फाल के सम्मान से सम्माने श्यमिताब बच्चन जी से हम अनुरोत करेंगे कि वो आएं और दो शब्द कहें भारत के राश्वपती माननिय और परमाधर नी श्री रामनात कोविन जी सूचना प्रसारन मंत्री अधर नी प्रकाश जावडिकर जी यहां उपस्तित सभी परिश्ट पती थी गहन राश्टी पुरुसकार से सम्मानत सभी विजेता देवियों और सर्जनों मैं भारत सरकार सूचना प्रसारन मंत्राले और राश्टी पुरुसकार के जितनी भी जूरी के सदसे उनको मैं अपनी और से अत्यन्त अपना आभार प्रकट करना चाहता हूं कि आज उन्होंने मुझे इस योग के समझा कि मैं दादा साब फाल के पुरुसकार से सम्मानत किया जाओं पीश्वर की क्रिपा रही है माता पिता का अशिरवाद रहा है फिल्मिद्यों के सभी निर्माता निर्देशक और सबसे जादा भारत की जनता का स्नेह और निश्टा पूर्ण प्रोटसाहन रहा है जिसकी वज़े से आज मैं आपके सामने खड़ा हूं दादसाब भाल के पुरुसकार की स्थाबना पचास वर्ष पहले हुई थी और इतने ही वर्ष मुझे इस फिल्म अद्योग में भाग लगने का काम करने का सभागी प्राप्त हुआ इसके लिए मैं बहुत आभारी हूँ इस पुरुसकार को मैं बहुत ही विनम्रता से स्विकार करता हूँ अपना आभार प्रकट करता हूँ और नमस्कार करता हूँ अंत में जाने से पहले एक छोटी सी बात कहना चाहूंगा यदि आपकी आग्या हो जब इस पुरुषकार की गोशना हुई तो मेरे मन में एक संदे उठा और दृष्टिता के लिए एक शमा प्रार्ति हूँ कि क्या कहीं ये संकेत है मेरे लिए कि भाई साथ अब आपने बहुत काम कर लिए आप घर बेटके आराम कीजिए क्योंकि देवियों सजनों अभी भी थोड़ा बहुत काम बाकी है जिसे मुझे भी पूरा करना है और आगे भी कुछ ऐसी संभावना है बन रही है जहां मुझे काम करने का अफसर मिलेगा झाल